नमस्कार दोस्तों दोस्तों स्वागत है आपका हमारे चैनल पे। दोस्तों आज की इस वीडियो में बात करेंगे RRB ALP के पांच मोस्ट Dangerous Zone के बारे में। जी हाँ दोस्तों, ऐसे जोन जहाँ पे प्रीवियस ईयर उठा के देखो या फिर मतलब लास्ट ईयर की जो सीबीटी फर्स्ट हुआ था उसकी कट ऑफ, तो ये सारा सब कुछ मिला के यहाँ पे मान के चलिए जो पांच जोन है उसमें कट ऑफ हाई रहने वाली है। आप कुछ भी कीजिए यहाँ पे हाई कट ऑफ जानी है जानी है दोस्तों, यहाँ पे हंड्रेड परसेंट श्योर है। अगर कंपेयर करूँ मैं आसपास के जोनों के तथा आसपास मतलब सारे के सारे जोनों से कंपेयर करूँ दोस्तों, तो यहाँ पे पिछली बार भी मतलब जो पिछली बार वैकेंसीज हुई थी उनमें भी यहाँ पे आरआरबी मतलब रेलवे की जितने भी वैकेंसीज हुई है उनमें सारे में मतलब कट ऑफ हाई ही गई है। तो दोस्तों नंबर वन पे आता है आपका अजमेर जोन। अगर आपने अजमेर जोन में भरा है तो ध्यान रखना आपने सीबीटी फर्स्ट भी दिया होगा, आपको पता है यहाँ पे कट ऑफ हाई गया था, तो कहीं ना कहीं दोस्तों इस बार भी आपको कट ऑफ हाई देखने को मिलेगा। वेल दोस्तों बात करेंगे यहाँ पे पांच जोनों के लगातार, यहाँ पे अजमेर के अलावा और भी कई चार जोन है जो सारे के सारे सीक्वेंस में हम बात करेंगे कि किस हिसाब से क्या कट ऑफ रह सकती है और कितना सेफ स्कोर रह सकता है इसमें। तो दोस्तों बने रहिए हमारे साथ इस वीडियो के अंत तक। दोस्तों बात करेंगे सबसे पहले अजमेर में तीन हज़ार छियासी पोस्ट है। बात करो इंडिविजुअल यहाँ पे एएलपी की एक हज़ार एक सौ दस, टेक्नीशियन की एक हज़ार छः सौ तेरह और पीसीएम की तीन सौ तिरसठ पोस्ट है। वेल दोस्तों आप सभी को मालूम होगा एएलपी में साइको के लिए अगर मैं आठ गुना करूँ यहाँ पे ग्यारह सौ दस का, तो मान के चलिए यहाँ पे मतलब नौ हज़ार के आस को लिया जाएगा। तो नौ हज़ार में दोस्तों ये कोई ज़्यादा नंबर नहीं है, नौ हज़ार नंबर ये मान के चलिए आपका हो सकता है कहीं ना कहीं चालीस मतलब हाई तो नहीं जाएगी दोस्तों, क्योंकि साइको के लिए आठ गुना ले रहे हैं, लेकिन फाइनल सिलेक्शन जो होना है वो तो एक गुना पे ही होना है, ये आप सभी को मालूम है। तो ग्यारह एक हज़ार एक सौ दस पोस्ट के लिए मतलब एक हज़ार एक सौ दस बंदों को ही एलिजिबल किया जाएगा फाइनल सिलेक्शन के लिए। तो कहीं ना कहीं लास्ट में जो कट ऑफ आएगी साइको के बाद में वो कहीं निकल के हाई जाएगी। तो दोस्तों अभी यहाँ पे साइको की बात नहीं करेंगे, हाँ साइको के लिए एलिजिबल स्कोर कितना हो सकता है इसकी जरूर हम बात करेंगे। तो दोस्तों यहाँ पे बात करते हैं यहाँ पे एलपी वालों की जनरल में आपको बयालीस मतलब यहाँ पे पैंतालीस से बावन के बीच में अगर आपके नंबर बनते हैं कहीं ना कहीं आप सेफ हो मान के चलिए, हो सकता है साइको के लिए आप क्वालिफाई कर जाओ इस बार। वहीं दोस्तों अगर ओबीसी की बात करूँ बयालीस से अड़तालीस के बीच में आपका नंबर बनना चाहिए। दोस्तों यहाँ पे नॉर्मलाइजेशन करने के बाद की बात नहीं कर रहा हूँ मैं, अभी आपके जो रो मार्क्स है उसी के बेस पे आपके मैं बता रहा हूँ। यहाँ पे बयालीस से अड़तालीस के बीच में अगर आपके नंबर है तो ही आप ये मान के चलिए कि हाँ मैं सेफ हूँ, मेरा हो सकता है कहीं ना कहीं, क्योंकि दोस्तों जो नंबर यहाँ पे नॉर्मलाइजेशन के बाद में बढ़ने वो कहीं ना कहीं आपका मेरिट में भी नंबर बढ़ेगा। तो कहीं ना कहीं ये मान के चलिए दोस्तों आपका जो रो मार्क्स है वही एक तरीके से आप ये मान के चलिए आप अपने नंबर पहले से बढ़ा के मत रखिए, कितने भी बढ़ सकते हैं, बढ़ भी सकते हैं, नहीं भी बढ़ सकते, कुछ भी हो सकता है ये दोस्तों। वही दोस्तों एस सी एस टी की बात करूँ, एस सी एस टी वाला ये मान के चलिए पैंतीस से पैंतालीस के बीच में। जी हाँ दोस्तों एस सी वाला अड़तीस से पैंतालीस तथा एस टी वाला पैंतीस से बयालीस के बीच में अगर नंबर है आपके तो ही आप ये मान के चलिए खुद को कि मैं सेफ हूँ। आई I T और पी सी एम का दोस्तों नहीं बता रहा हूँ, ये एल पी वालों का ही है, आई I T वाले ही मान के चलिए इससे मतलब एक दो नंबर ज़्यादा ही जाएगी कट ऑफ, क्योंकि आपको आपको मालूम है यहाँ पे इसके अलावा और कुछ स्टेज है नहीं आपकी। यहाँ पे साइको में ज़रूर इनके नंबर ऊपर नीचे हो सकते कहीं ना कहीं मतलब चांसेस बढ़ जाए, लेकिन आई I T मतलब कि सॉरी यहाँ पे टेक्नीशियन वाले और पीसीएम वालों का अभी जो स्कोर आपको करना था वो कर लिया आपने, तो उसी बेसिस पे आपका जो स्कोर बन रहा है उसी बेसिस पे आपको नौकरी मिलने वाली। तो दोस्तों यहाँ पे मतलब हो सकता है कहीं ना कहीं पीसी वालों की वैसे भी हाई जानी है, आप सभी लोगों को मालूम है, ओवर सत्तर यहाँ पे जाएगी कि कंफर्म है दोस्तों। अगर अजमेर जोन की इंडिविजुअल में पीसी वालों की बात करूँ दोस्तों यहाँ पे, तो जनरल ओबीसी एससी एसटी मान के चलिए अगर आपके साठ से कम नंबर है तो चांसेस बहुत कम है, लिख के लीजिए दोस्तों। हो सकता है आपको ये वीडियो पसंद ना आए, डिसलाइक करो, लेकिन दोस्तों सच्चाई यही है और सच्चाई कड़वी होती है, सीधी सी बात। दोस्तों अगले जोन की तरफ चलते हैं, भोपाल जोन, दो हज़ार नौ सौ पैंतालीस पोस्ट है यहाँ पे। तो दोस्तों भोपाल जोन में होता क्या है यहाँ पे एएलपी की एक हज़ार एक सौ दस, टेक्नीशियन की एक हज़ार चार सौ छब्बीस, पीसीएम की चार सौ नौ। तो पीसीएम की देख रहे हो दोस्तों आप ज़्यादा है, वहीं एएलपी की थोड़ी कम है कंपेयर टू में आसपास के जोन के। तो हो सकता है कहीं ना कहीं मतलब इस जोन में थोड़ी सी मतलब यहाँ पे हो सकता है आपको देखने को मिलेगा इस बार की कट ऑफ थोड़ी चार पाँच नंबर ज़्यादा जाएगी ही जाएगी, कंफर्म है दोस्तों ये। दोस्तों अगर मैं इंडिविजुअल भोपाल जोन में कैटेगरी वाइज बात करूँ, जनरल चौवालीस से बावन के बीच में अगर आपके बन रहे कहीं ना कहीं भी मान के चलिए सेफ हो साइको के लिए, जैसा कि आपको मालूम है आठ गुना बच्चों को लिया जाएगा, तो हो सकता है आइको साइको के लिए यहाँ पे चौवालीस से बावन के बीच में आप सेफ मान के चलिए खुद को, मतलब कि कंफर्म आपका कॉल आएगा साइको के लिए। ओबीसी वाला ये मान के चलिए दोस्तों बयालीस से अड़तालीस के बीच में, मतलब कि पैंतालीस एवरेज अगर आपके बनते हैं, पैंतालीस स्कोर हो रहा है तो कहीं ना कहीं सेफ हो साइको के लिए सिलेक्शन हो सकता है। एस सी एस टी वाला ही मान के चलिए पैंतीस से पैंतालीस के बीच में। जी हाँ दोस्तों, S C S T category ये ना माने खुद को कि हमारे तीस नंबर आ रहे हैं या बत्तीस नंबर आ रहे हैं, क्वालिफाई हो रहे हैं, हमारा साइको के लिए कॉल आ जाएगा। जी नहीं दोस्तों, ये मान के चलिए आपको चालीस के आसपास तो पहुंचाना पड़ेगा स्कोर एस सी एस टी वालों को। तो दोस्तों ये मान के चलिए एक दो ऊपर नीचे अगर आपके भी बनते हैं तो हो सकता है कहीं ना कहीं साइको के लिए कॉल आ जाए भोपाल जोन के लिए, क्योंकि दोस्तों एक दो नंबर ऊपर नीचे होगा ही होगा, लेकिन कंफर्म है क्लियर है ये इसके आसपास अगर आपके बनते हैं तो कहीं ना कहीं सेफ हो आप। इलाहाबाद जोन की तरफ बढ़ते हैं दोस्तों, सबसे ज़्यादा पोस्ट है इस, अगर मैं कंपेयर करूँ यहाँ पे साथ में साथ मतलब Dangerous Zone में भी सबसे ज़्यादा पोस्ट है इलाहाबाद जोन की। दोस्तों अब इसको सबसे बड़ा मतलब मुद्दा ये है कि इसमें डेंजरस क्या है, मतलब इतनी तो कट ऑफ तो कम जानी जानी जी नहीं दोस्तों, ऐसा कुछ नहीं होता है। यहाँ पे नंबर ऑफ कैंडिडेट जिन्होंने अप्लाई किया है इलाहाबाद जोन के लिए वो बहुत ज़्यादा है, तो कहीं ना कहीं कट ऑफ आपकी हाई जानी है, मान के चलिए दोस्तों कैंडिडेट बहुत ज़्यादा है। एएलपी में ओनली एएलपी में यहाँ पे तीन हज़ार उन्नीस पोस्ट है, टेक्नीशियन में तीन हज़ार छः सौ उनसत्तर तथा पीसीएम में सात सौ चौरानवे। जी हाँ दोस्तों, पीसीएम में बहुत ज़्यादा पोस्ट है, ये देख सकते हो आप आठ सौ के करीब यहाँ पे इलाहाबाद जोन में है। तो दोस्तों ये मान के चलिए इलाहाबाद जोन में पीसीएम वाला पैंसठ से सत्तर के आसपास अगर आपके बनते हैं तो आप सेफ माने खुद को, इससे ज़्यादा इससे कम अगर आपके बनते हैं तो कहीं आप ये मान के चलिए आप सेफ नहीं हो, क्योंकि दोस्तों सत्तर नंबर तो आपको लाने पड़ेंगे कंफर्म है जनरल कैटेगरी में पीसीएम वालों को। तो दोस्तों अभी कट ऑफ की तरफ बढ़ते हैं, एलपी की कट ऑफ ये मान के चलिए दोस्तों सात हज़ार चार सौ बयासी अगर इलाहाबाद में है, एलपी में तीन हज़ार उन्नीस है, तो ये मान के चलिए चौबीस हज़ार के आसपास साइको के लिए साइको के लिए क्वालिफाई होंगे। तो जनरल की कट ऑफ मान के चलिए दोस्तों बयालीस से पचास के बीच में अगर आपका इलाहाबाद जोन में स्कोर बैठ रहा है सीबीटी टू के हिसाब से पार्ट वन में, तो कहीं ना कहीं आप सेफ हो, साइको के लिए कॉल लेटर आएगा, कंफर्म है, क्लियर है। वहीं ओबीसी कैटेगरी की बात करूँ दोस्तों चालीस से पैंतालीस के बीच में अगर आप बनते हैं तो आप सेफ हो। एस सी एस टी वाला ये मान के चलिए पैंतीस से पैंतालीस के बीच में आपको लाना ही पड़ेगा। इंडिविजुअल स्कोर यहाँ पे एस सी के लिए अड़तीस से बयालीस रहेगा, एक दो ऊपर नीचे हो सकता है लेकिन इससे ज़्यादा नहीं रहेगा दोस्तों, ये कंफर्म है। वहीं एस टी की बात करूँ यहाँ पे तो पैंतीस से चालीस के बीच में आपको स्कोर करना ही पड़ेगा इलाहाबाद जोन के इलाहाबाद जोन के लिए दोस्तों।
साइको के लिए दोस्तों वही टेक्नीशियन और पीसीएम की मैंने आपको बताई थी, जो स्कोर आपका बन रहा है वो फाइनल स्कोर है। इसके बाद में कोई स्टेज है नहीं, तो कहीं ना कहीं कट ऑफ थोड़ी हाई रहेगी ही रहेगी एलपी के लिए, एलपी के कंपेरिजन में पीसीएम और टेक्नीशियन की। तो दोस्तों बात करते हैं यहाँ पे सिकंदरा सिकंदराबाद जोन की 5817 पोस्ट है। यहाँ पे एएलपी की बात करूँ, अकेले एएलपी में यहाँ पे 3133 से कहीं ना कहीं मतलब ये मान के चलिए थोड़ी ज़्यादा पोस्ट है एएलपी की कंपेयर टू आसपास के जोन के। तो हो सकता है कहीं ना कहीं यहाँ पे कैंडिडेट ने अप्लाई भी बहुत ज़्यादा किया है। सीबीटी फर्स्ट में अपन ने देखा था बहुत ज़्यादा लोगों ने अप्लाई किया, लेकिन स्कोर मतलब जो कट ऑफ है ओवरऑल वो थोड़ी कम गई थी। हो सकता है मतलब वो डिपेंड करता है आसपास की जोन प्लस कैंडिडेट कैसे, मतलब किस हिसाब से वो सारा सब कुछ वेरी करता है। साथ ही साथ यहाँ पे ये भी दोस्तों यहाँ पे ये मेन चीज़ तो यही है कि आपका पेपर लेवल कैसा था सीबीटी टू में, तो उस हिसाब से आपकी कट ऑफ बनेगी तथा साथ ही साथ नॉर्मलाइजेशन भी बहुत ज़्यादा अहम रोल निभाएगा इसमें। वहीं अगर टेक्नीशियन और पीसीएम वालों की बात करें, पीसीएम में 436 और टेक्नीशियन में 2248 पोस्ट है। दोस्तों पीसीएम की कट ऑफ ये मान के चलिए साठ साठ से पैंसठ के आसपास है, तो हो सकता है कहीं ना कहीं आप सेफ हो जाओ, क्योंकि सिकंदराबाद में थोड़े कम है कंपेयर टू इलाहाबाद जोन के। पीसीएम की बात कर रहा हूँ दोस्तों, अभी बात करता हूँ एएलपी की। दोस्तों एएलपी की में आपका साइको के लिए सेफ स्कोर जनरल कैटेगरी में पैंतालीस से अड़तालीस के बीच में होना चाहिए, एक दो नंबर ऊपर नीचे भी ले ले अपन तो, तो भी मान के चलिए आठ गुना लोग में मतलब आठ गुना बच्चों को यहाँ पे लिया जाएगा साइको के लिए, तो कहीं ना कहीं पैंतालीस से अड़तालीस के बीच में स्कोर आपको करना ही पड़ेगा जनरल कैटेगरी के लिए। वहीं दोस्तों अगर ओबीसी कैटेगरी की बात करूँ मैं, 40 से 45 के बीच में अगर आपके आते हैं तो ओबीसी कैटेगरी में आप सेफ हो। एससी एसटी वाला 34 से 45 के बीच में मान के चलिए सेफ है। एसटी चौंतीस से बयालीस, चौंतीस से चालीस, मतलब कि चालीस का स्कोर बैठ रहा है आपका एससी एसटी दोनों ही कैटेगरी में, तो सेफ हो आप सिकंदराबाद जोन के लिए साइको के लिए। दोस्तों एल सॉरी यहाँ पे एलपी की कट ऑफ थोड़ी कम रहेगी, ये आपको पता होगा।
तो दोस्तों
तो फाइनली यहाँ पे बात करते हैं चेन्नई जोन, लास्ट जोन आता है आपका Dangerous Zone में। जी हाँ दोस्तों, चेन्नई की कट ऑफ थोड़ी हाई रहने वाली है। अगर आपने फॉर्म भरा है तो ये मान के चलिए आपको स्कोर चालीस से अबव आ रहा है कहीं ना कहीं, तो एलपी में सेफ हो, सीधी सी बात है। एलपी के लिए यहाँ पे सात सौ इकसठ पोस्ट है, बहुत कम पोस्ट है एलपी के लिए। जितने भी जोन मैंने अभी बताए हैं उनके कंपैरिजन में ये मान के चलिए बहुत ज़्यादा कम पोस्ट है। वहीं टेक्नीशियन की बात करूँ, एवरेज पोस्ट है यहाँ पे सत्ताईस सौ साठ के आसपास। पीसीएम वाले भी बहुत कम पोस्ट है, ये मान के चलिए तो तीन सौ के, तो ये मान के चलिए पीसीएम वाला सत्तर के आसपास तो आपको नंबर ही है कंफर्म है चेन्नई जोन की पीसीएम वालों की। अभी बात करता हूँ एएलपी जोन, एएलपी वालों की या टेक्नीशियन वाले। दोस्तों मान के चलिए टेक्नीशियन में कंफर्म है, मतलब चालीस के ऊपर, सॉरी यहाँ पे मतलब पैंतालीस पचास के आसपास होना चाहिए टेक्नीशियन के लिए। एलपी के लिए साइको आपका आठ गुना लिया जाएगा, तो ये मान के चलिए छः हज़ार के आसपास अगर आपका सिलेक्शन हो रहा है, मतलब छः हज़ार लोगों को क्वालिफाई किया जा रहा है ओनली साइको के लिए, तो ये मान के चलिए जनरल चौवालीस से बावन के बीच में तो आपका कंफर्म। और फाइनली पोस्ट मतलब जो फाइनल सिलेक्शन होगा वो तो इस बेस पे तो नहीं होगा, लेकिन कहीं ना कहीं इसके नंबर भी जुड़ेंगे, तो कहीं ना कहीं आपका ये मान के चलिए चौवालीस से पचास के बीच में भी अगर मैं रखूँ यहाँ पे, तो हो सकता है कहीं ना कहीं पचास के आसपास तो टच हो जाएगा जनरल कंफर्म है। अड़तालीस भी रहे तो भी चलेगा, एक दो ऊपर नीचे हो सकता है दोस्तों। ओबीसी की बात करूँ बयालीस से अड़तालीस, मतलब कि एवरेज पैंतालीस नंबर आपका होना चाहिए ओबीसी चेन्नई जोन के लिए, एलपी के लिए।
एस सी एस टी दोस्तों यहाँ पे मान के चलिए अड़तीस से बयालीस यहाँ पे एस सी कैटेगरी में तथा एस टी कैटेगरी में पैंतीस से चालीस के बीच में आपका स्कोर होना चाहिए। तो दोस्तों ये थी, ये थे सारे के सारे Dangerous Zone. हो सकता है कहीं ना कहीं यहाँ पे इस बार इस इन जोनों में सारे में कट ऑफ थोड़ी हाई देखने को मिलेगी। तो कंफर्म क्लियर है दोस्तों आपके, अगर आपका अगर मतलब क्लियर सिलेक्शन भी हो जाता है साइको के लिए तो दोस्तों साइको में आपको 25 से ऊपर स्कोर करना पड़ेगा इन जोनों के हिसाब से दोस्तों, क्योंकि यहाँ पे कट ऑफ फाइनली आपको हाई देखने को ही मिलेगी। तो दोस्तों वीडियो अच्छा लगा लाइक कीजिए तथा हमारे इस वीडियो को शेयर कीजिए तथा इस चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिए, जिससे कि इस एग्जाम से रिलेटेड सारी की सारी न्यूज़ और नोटिफिकेशन आपको समय समय पर मिलती रहेगी। धन्यवाद दोस्तों हमारा ये वीडियो देखने के लिए।